Hello friends, welcome back to my channel garden dreams. Friends, आज हम fittonia plant care के बारे में बात करेंगे। हम देखेंगे कि fittonia plant जो है हमारा, उसे हम किस तरह से प्रोपगेट कर सकते हैं, कैसा सॉइल मिक्स होना चाहिए, कैसा पॉट का साइज़ होना चाहिए, उसके लिए हमें प्रॉब्लम्स कौन कौन सी आती हैं प्लांट में, कितनी वैरायटीज़ हैं, कैसा फर्टिलाइज़र है। तो फ्रेंड्स, हम ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं fittonia plant care के बारे में। fittonia plant जो है फ्रेंड्स, उसे हम nerve plant, net plant या मोसाइक प्लांट के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि fittonia जो है वो बहुत ही वंडरफुल ट्रॉपिकल house plant है, जो कि टेबल टॉप्स के लिए, हैंगिंग बास्केट्स के लिए और टेरेरियम्स के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। डिटेल में बात करें तो फ्रेंड, जो हमारा fittonia plant है वो एक रेन फॉरेस्ट प्लांट है, ट्रॉपिकल प्लांट है। तो बेसिकली जो होता है, ये प्लांट हम इसलिए रखते हैं ताकि हमारा एक घर में अच्छा सा इंडोर एनवायरनमेंट बना सके। That's why this plant is most famous for its leaves rather than flowers. इसकी लीव्स इतनी ज़्यादा खूबसूरत हैं कि हर कोई चाहता है हम इसे अपने घर में रखें, लेकिन उसके लिए हमें पहले कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं कौन-कौन सी बातें हैं जो हमें इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। फर्स्ट आता है फ्रेंड हमारा पॉट का साइज़। जब भी हम किसी प्लांट को लगाते हैं तो हमारे लिए पॉट का साइज़ बहुत मैटर करता है। हमें देखना है कि हमें इसे स्मॉल साइज़ में लगाना है, लार्ज में या मीडियम में। तो fittonia की बात करें तो fittonia plant जो है वो स्मॉल साइज़ पॉट में या मीडियम पॉट साइज़ में काफ़ी अच्छा सर्वाइव कर जाता है, बशर्ते प्लांट में बहुत अच्छे से प्लांट को अच्छे से लगाया हो और उसमें ड्रेनेज होल भी काफ़ी अच्छा हो। आता है फ्रेंड कि हमें उसका सॉइल मिक्स कैसा रखना है। तो फ्रेंड, इसके लिए हम दो तरह का सॉइल मिक्स बना सकते हैं, एक विद सॉइल और दूसरा विदाउट सॉइल। विद सॉइल की अगर हम बात करें तो फ्रेंड हमें रखना होता है थर्टी परसेंट गार्डन सॉइल हम रख लेंगे, thirty percent cocopeat, twenty percent vermi compost और ट्वेंटी परसेंट परलाइट। इसके लिए सबसे अच्छा सॉइल मिक्स इसी तरह का हो सकता है। और अगर आप चाहते हैं कि आप विदाउट सॉइल रखें, क्योंकि विदाउट सॉइल propagation के इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट आते हैं, और विदाउट सॉइल की अगर हम बात करें, जो जो हम उसमें डाल देंगे वो आएगा हमारा थर्टी परसेंट जो है वो हमारा कोकोपिट आएगा, ट्वेंटी परसेंट हम वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं और ट्वेंटी परसेंट वर्मिकुलाइट और ट्वेंटी परसेंट हम परलाइट लेंगे। उसके बाद टेन परसेंट या तो हम कोयला ले लें, कोल, या फिर हम ग्रेवल्स ले लें, उससे भी हमारा जो इसका सॉइल मिक्स है वो काफ़ी अच्छे से तैयार हो जाएगा। अब बात करते हैं फ्रेंड इसकी सनलाइट की, कि आ, हमने प्लांट लगा लिया, सॉइल की बात कर ली, पॉट साइज़ की, तो प्लांट में सनलाइट कैसे एरिया में हम इसे रखें। तो फ्रेंड्स इसे है ना लो टू मीडियम लाइट की ज़रूरत होती है। हम अगर इसे आउटडोर रखेंगे तो इसकी जो लीव्स हैं वो बर्न होने के चांसेस होते हैं। और हम अगर इसे इंडोर भी रखते हैं, क्योंकि बहुत ही ट्रिकी प्लांट है, तो हमें ध्यान रखना है कि इंडोर में भी हमें इसे अगर ग्रीन नेट के नीचे भी रखते हैं तो चांसेस होते हैं कि इसकी लीव्स जो है वो फ़िल्टर बर्न हो जाएं। फ़िल्टर हमें रखना है, तो हमें रखना है कि हम ऐसी जगह रखें जहाँ पे हल्की फुल्की लाइट आती हो। इसके लिए बल्ब की लाइट, एलईडी लाइट इतनी सफिशिएंट है, आपको कोई एडिशनल लाइट की भी रिक्वायरमेंट नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट है वाटर, कि हमें इसमें वाटर कितना करना है। तो फ्रेंड्स हमें इसकी सॉइल को हमेशा नम रखना है, क्योंकि ये humidity लविंग प्लांट है, तो ये प्रेफर करता है कि हम इसमें मिस्टिंग करें। लेकिन मिस्टिंग हमें किस टाइम करनी है, हमें ये भी ध्यान रखना है। हम इसे समर्स में मॉर्निंग इवनिंग दो टाइम मिस्ट करें, और विंटर में आप जहाँ रहते हैं आप उसके अकॉर्डिंग इसे मिस्टिंग प्रोवाइड कर सकते हैं। अवॉइड करें रात को मिस्टिंग करना, क्योंकि रात के टाइम ऑलरेडी ठंड बढ़ जाती है, तो फिर प्लांट में रूट रोट होने के चांसेस हो सकते हैं। आप एक और चीज़ ध्यान रखें कि इस प्लांट को कभी भी अंडर वाटर में ना होने दें, क्योंकि इस प्लांट में अगर आप बिल्कुल सॉइल सूख जाएगा तो भी प्लांट के ख़राब होने के चांसेस होते हैं और फिर कॉपअप होने में प्लांट को बहुत समय लग जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं फ्रेंड्स, फर्टिलाइज़र किस तरह से रखना है। तो फ्रेंड इसमें बेस्ट रहता है ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र। अगर आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र यूज़ करें, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र में भी लिक्विड फर्टिलाइज़र अगर आप यूज़ करें तो बेस्ट रहता है। आप कोशिश करिएगा कि आप सीवीड फर्टिलाइज़र यूज़ करें हर फिफ्टीन डेज़ में, वो भी इसके लिए काफ़ी हेल्दी और इफ़ेक्टिव रहता है। और क्योंकि ये humidity लविंग प्लांट है, अगर हम humidity की बात करते हैं तो अगर आप ड्राई कंडीशंस में रहते हैं तो देखिए कि आप इसे terrarium में रखें क्लोज़ करके, या फिर आप इसे मिस्टिंग करते रहें ताकि humidity plant में बनी रहे, और because it grows well in humid conditions.
नेक्स्ट आता है फ्रेंड, प्रूनिंग कब करनी है। तो ये प्लांट बहुत ही अच्छा प्लांट आप कह सकते हो, खूबसूरत प्लांट दिखता है, लेकिन ट्रिकी प्लांट है। तो हमें प्रूनिंग कब और कैसे करनी है? अगर हम इसकी टाइम टू टाइम प्रूनिंग करते रहेंगे तो प्लांट को हम बुशी बना सकते हैं, हेल्दी रहेगा, बुशियर रहेगा। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको कितना बुशी चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही लैगी प्लांट हो जाता है। इसकी टेंडेंसी जो है ग्रो करने के साथ साथ बहुत लैगी हो जाता है। तो आप इसकी टाइम टू टाइम प्रूनिंग करके propagation कर सकते हैं। इसकी propagation आप सॉइल में भी कर सकते हैं और वाटर में भी कर सकते हैं। बहुत सिंपल तरीका है फ्रेंड, आप नॉड एरिया लीजिए, नॉड एरिया को कट कीजिए और उसकी कटिंग को आप वाटर में चाहें तो वाटर में प्रोपोगेट कर लीजिए, सॉइल मिक्स में चाहें तो जिस तरह का मैंने सॉइल मिक्स आपको बताया है उस तरह का सॉइल मिक्स आप तैयार करके उसे सॉइल में प्रोपोगेट कर सकते हैं। बेस्ट सीज़न जो इसके propagation का रहता है फ्रेंड, वो रहता है rainy season, क्योंकि rainy season में ये काफ़ी अच्छे से ग्रो करता है, बिकॉज नेचुरल humidity एनवायरनमेंट वहाँ पर बना रहता है। एक चीज़ और याद रखें, अगर आप इसे सॉइल में प्रोपोगेट कर रहे हैं इसकी कटिंग को, तो उस सॉइल में जब आप इसकी कटिंग प्रोपोगेट करें तो कोशिश करें कि इसे प्लास्टिक बैग से कवर कर दें या प्लास्टिक कैप से या प्लास्टिक का कोई भी कवर आपके पास हो, आप उससे इसे कवर कर दें ताकि इसकी जो रूटिंग है वो काफ़ी अच्छे से हो सके। नेक्स्ट सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट आता है फ्रेंड्स, प्रॉब्लम्स कौन सी आती हैं इस प्लांट में। इस प्लांट में जो बेसिकली प्रॉब्लम देखी जाती है वो मॉइस्चर की देखी जाती है कि क्योंकि ये humidity लविंग प्लांट है तो इसे मिस्टिंग बहुत पसंद है, लेकिन कभी कभार क्या होता है कि हम उतना मिस्टिंग नहीं प्रोवाइड कर पाते जितना प्लांट को चाहिए, या फिर हम ओवर वाटरिंग कर देते हैं कि हमें लगता है कहीं ये बहुत ड्राई ना हो जाए तो इसे मिस्टिंग करते रहो करते रहो, उस केस में रूट रॉट होने के चांसेस हो जाते हैं। तो अगर आपको ऐसा लगता है तो आप इसे इतना जब भी वाटर करें आप सॉइल चेक ज़रूर करें, बॉटम सॉइल भी चेक कर सकते हैं इसकी और टॉप सॉइल तो आपको चेक करनी ही करनी है। एक और प्रॉब्लम आती है बहुत बेसिकली इस प्लांट में, वो आता है फ्रेंड्स इंसेक्ट्स अटैक, स्नेल का, स्लग का, या फिर समटाइम लीव्स पे ब्राउन डॉट जैसे स्टार्ट हो जाता है। तो वो जब भी आपको लगता है कि आपको लीफ में किसी तरह का फंगस लग रहा है, ब्राउन डॉट्स करके कोई भी इन्फेक्शन इसमें हो रहा है, फंगस इन्फेक्शन है, viral इन्फेक्शन है, तो आप नीम ऑयल स्प्रे ज़रूर करें हर पंद्रह दिन में, जिससे इसमें इस तरह की प्रॉब्लम्स अराइज ना हो। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट tips की जो इस प्लांट के लिए बहुत ज़रूरी हैं, ध्यान रखने लायक हैं फ्रेंड्स। पहली चीज़ तो ये कि ये बहुत ही ट्रिकी प्लांट है, तो हमें इसकी humidity मेंटेन करके रखनी है। ये हाई humidity प्रेफर करता है।
सेकेंड, अगर हम इसे क्लोज terrarium में रखते हैं तो ये काफ़ी अच्छे और हेल्दी से ग्रो करता है, या फिर हम इसे इंडोर में रखें तो भी हम इसका सॉइल मिक्स अच्छे से तैयार करें। थर्ड इंपॉर्टेंट टिप आती है कि अगर हम इसे propagation करना है तो I will suggest कि इसका वाटर propagation बहुत अच्छा होता है, क्योंकि उसमें आप इसकी रूटिंग चेक कर सकते हो और उसमें रूट रॉट होने के या कटिंग ख़राब होने के भी चांसेस नहीं रहते। नेक्स्ट एंड इंपॉर्टेंट जो है टिप वो है कि हमें इसे आ, अगर आप घर के अंदर इसे रख रहे हैं इंडोर एनवायरनमेंट में तो आपके पास जो भी नॉर्मल लाइट है, सिंपल लाइट या एलईडी लाइट, ये उसमें भी काफ़ी अच्छे से सर्वाइव कर जाता है, बशर्ते इसे आप humidity देते रहें। इसे ज़्यादा हवा के नीचे लाइक एसी और पंखे के नीचे नहीं रखना है, क्योंकि इससे भी इसमें प्रॉब्लम अराइज हो जाती हैं। लास्ट इंपॉर्टेंट टिप ये है फ्रेंड की इसकी अगर हम बंचिंग एक साथ कर दें तो ये काफ़ी अच्छा हेल्दियर लुक देता है और ये प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो करता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर करें।